जो बुक मैंने आपको बताई अपने आप में एकदम बेस्ट है। बहुत सारी बुक्स को मैंने अच्छे से एनालाइज किया, उसी के बाद मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि सबसे बेस्ट रहने वाली है delhi police constable के एग्जाम को क्रैक करने के लिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, this is sonu Ahlawat. ये तो आप अच्छे से जानते हैं, फिलहाल के टाइम में delhi police constable वैकेंसी का जबरदस्त क्रेज बना हुआ है हमारे सभी गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट्स के बीच में। जब से इस वैकेंसी के लिए फॉर्म स्टार्ट हुए तभी से आप लोगों की बहुत सारी कमेंट आ रही है कि इस एग्जाम की तैयारी के लिए बेस्ट बुक के ऊपर वीडियो लेकर रही है, जनरल अवेयरनेस के लिए बेस्ट बुक कौन सी रहेगी, मैथमेटिक्स के लिए किस बुक से प्रिपरेशन करें ताकि हम इसके एग्जाम को हाईएस्ट स्कोर के साथ क्रैक कर सकें। तो फ्रेंड्स, आज फाइनली इस वीडियो में मैं आपको सब्जेक्ट वाइज बेस्ट बुक बताने वाला हूं कि जनरल अवेयरनेस के लिए आपके लिए सबसे बेस्ट बुक कौन सी रहेगी, मैथमेटिक्स की तैयारी आपको किस बुक से करनी चाहिए, रीजनिंग के लिए आपको कौन सी बुक को अपनी प्रेफरेंस देनी चाहिए ताकि आपके लिए ज्यादा बेस्ट रह सके, और सबसे इंपॉर्टेंट इन बुक से आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है ये भी मैं आपको बताऊंगा, और ये बुक बाकी बुक्स के कंपैरिजन में ज्यादा बेस्ट क्यों है ये भी मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि मैंने काफी सारी बुक्स को अच्छे से एनालाइज किया है और फाइनली इन बुक्स को डिसाइड किया कि मैं आपको ये रिकमेंड करूं क्योंकि मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट रहने वाली है delhi police constable के एग्जाम को क्रैक करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। बुक्स के बारे में बताने से पहले आपको एक और इंपॉर्टेंट चीज बता दूं, आप लोगों की हैवी डिमांड के बाद delhi police constable के एग्जाम को क्रैक करने के लिए जबरदस्त स्टडी मटेरियल ई बुक्स के फॉर्म में आपके लिए बहुत जल्द लेकर आ रहा हूं, जो कि सब्जेक्ट वाइज रहने वाला है। एकदम इंपॉर्टेंट चीजें हम कवर कर रहे हैं, टीम लगी हुई है, प्रोसेस चला हुआ है स्टडी मटेरियल के ऊपर, ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, आज से 5 से 6 दिन बाद आपके लिए अनाउंसमेंट कर दूंगा, तो आप रेडी रहिए क्योंकि एकदम यूनिक तरीके का स्टडी मटेरियल आपके लिए आ रहा है, तो बेफिक्र रहिए। तो चलिए बात करते हैं बुक्स के बारे में। देखिए दोस्तों, delhi police constable का एग्जाम टोटल 4 सेक्शंस के अंदर डिवाइड किया हुआ है, जिसमें से एक जनरल अवेयरनेस है, साथ ही आपका न्यूमेरिकल एबिलिटी, थर्ड है आपका रीजनिंग, फोर्थ है basic computer knowledge. General awareness section से टोटल 50 क्वेश्चंस आने वाले हैं, 50 मार्क्स से ही, इसलिए आपको जनरल अवेयरनेस के ऊपर ज्यादा फोकस करना पड़ेगा, इसमें थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, इसलिए प्रिपरेशन भी आपको जनरल अवेयरनेस की थोड़ी नेक्स्ट लेवल वाली करनी पड़ेगी। तो जनरल अवेयरनेस के लिए यहाँ पर मैं आपको 3 बुक रिकमेंड करने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। ये बुक डिपेंड करती है आपके लेवल पर कि आपका लेवल क्या है, आप जनरल अवेयरनेस में कैसे हो, उसी तरीके से आपको प्रिपरेशन करनी है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। जो फर्स्ट बुक है जनरल अवेयरनेस की वो है आपकी ल्यूसेंट ऑब्जेक्टिव बुक है। इसमें बहुत सारे टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए हुए हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेज में सभी बुक्स अवेलेबल है, चाहे वो आपकी जनरल अवेयरनेस की हो या फिर मैथ्स की बताने वाला हूं या फिर रीजनिंग की, और सभी बुक्स के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। वैसे तो बहुत ही कॉमन बुक है, किसी भी जनरल स्टोर से मिल जाएंगे, लेकिन अगर आपको कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो सभी बुक्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो जनरल अवेयरनेस की फर्स्ट बुक है ल्यूसेंट का ऑब्जेक्टिव बुक है, एमसीक्यू क्वेश्चन दिए हुए हैं। अगर आप केवल इसी बुक से प्रिपरेशन करते हो तो बात नहीं बनेगी।
सेकंड बुक है जनरल अवेयरनेस की, ल्यूसेंट की ही है, लेकिन ये आपकी एक थ्योरेटिकल सब्जेक्टिव बुक है। इसमें टॉपिक वाइज थ्योरेटिकल तरीके से दिया हुआ है, यानी कि स्टोरी की तरह टॉपिक के बारे में डिटेल से समझाया हुआ है। अगर आप ये सोच रहे हो कि केवल ये सब्जेक्टिव बुक पढ़ के delhi police constable के एग्जाम में जनरल अवेयरनेस में हाईएस्ट स्कोर किया जा सकता है, तो भी आप गलत हो, नहीं किया जा सकता। थर्ड बुक मैं आपको बता रहा हूं, अरिहंत का एक जनरल अवेयरनेस का बुक आता है मनोहर पांडे जी का, 30 से 40 रुपए का बुक आ जाता है, बेस्ट बुक है। अब देखिए, अगर आप बेसिक स्टूडेंट हो जनरल अवेयरनेस में, आप बिगनर हो, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, तो आप इस बुक को परचेज करिए। अगर आपको लगता है कि हाँ मेरा जनरल अवेयरनेस का बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर है, तो आपको इस बुक के से प्रिपरेशन करने की जरूरत नहीं है। अगर आप बिगनर हो, बेसिक क्लियर करना है, तो पहले इस बुक से कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। जब ये बुक आपकी अच्छे से कवर हो जाए तो इसको साइड में रख दीजिए। अगर आप डेली जनरल अवेयरनेस को 2-2 घंटे दे रहे हो तो आप इसे बहुत जल्दी कवर कर लोगे। बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए जनरल अवेयरनेस का हर एक पोर्शन का, चाहे वो हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, इकोनॉमिक्स हो या फिर जनरल साइंस ही क्यों ना हो, ये बुक सबसे बेस्ट है। बिल्कुल बेसिक से आपका कॉन्सेप्ट क्लियर करेगी ना, इसीलिए मैंने रिकमेंड किया है। अब अगर आप बेसिक हो, डायरेक्टली आप ल्यूसेंट उठाने लग जाओ तो आपको समझ नहीं आएगी, तो पहले इससे बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करिए। अरिहंत का, मनोहर पांडे का है, ये केवल बेसिक स्टूडेंट के लिए। अगर आपका बेस क्लियर है तो आपको डायरेक्टली बुक रिकमेंड करूंगा ल्यूसेंट का सब्जेक्टिव बुक। ये बुक सबसे बेस्ट आने वाला है। काफी लोग क्या बोलते हैं कि यार ल्यूसेंट का बुक इतना अच्छा नहीं है, वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि उनको समझ नहीं आता, उनका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है। पहले बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर करिए, फिर इस बुक के ऊपर शिफ्ट हो जाइए। अब देखिए दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको बुक से प्रिपरेशन कैसे करनी है, ये बुक से आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है इन दोनों बुक से, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आप ये देखिए कि जब से आप प्रिपरेशन करना स्टार्ट करो एग्जाम के लिए कितना टाइम है। अगस्त को हम छोड़ देते हैं, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में आपका एग्जाम है, नवंबर से स्टार्ट है, लगभग 3 महीने आपके पास है। दोनों बुक 3 महीने में बहुत ही अच्छे तरीके से कवर हो जाएंगे अगर आप डेली 2 our general awareness को देते हो सेक्शन वाइज। तो प्रिपरेशन कैसे करें, अब देखिए दोस्तों, आप अपने टॉपिक निकाल लीजिए कि आज मैं हिस्ट्री पढ़ूंगा, हिस्ट्री के अंदर प्राचीन भारत के इतिहास के अंदर हड़प्पा सिविलाइजेशन मुझे पढ़ना है, तो प्रॉपर स्टार्ट कर दीजिए पढ़ना। 2-2 घंटा डेली थ्योरेटिकल सब्जेक्टिव इस बुक से पढ़िए। जब तक आपका कंप्लीट प्राचीन भारत टॉपिक वाइज क्लियर नहीं हो जाता, अच्छे से आप कवर नहीं कर लेते हर एक टॉपिक प्राचीन भारत का, यानी कि एंशिएंट भारत का, तब तक बुक को आप छोड़िएगा मत। एक बार आपका प्राचीन भारत कवर हो जाएगा तो आपको सेकंड पे नहीं शिफ्ट हो जाना कि अब मध्यकालीन भारत पढ़ूंगा, नहीं, पहले प्राचीन भारत कवर किया, इस बुक को साइड में रख दीजिए, फिर ऑब्जेक्टिव बुक हटाइए, ल्यूसेंट की ऑब्जेक्टिव बुक, वही टॉपिक निकालिए, प्राचीन भारत निकालिए, उसके अंदर उसको डिटेल से कवर करिए सभी टाइप के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस। इसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए हुए हैं, जैसे कि एसएससी के सभी क्वेश्चंस, बैंक के सभी क्वेश्चंस, या फिर और भी अदर वैकेंसी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन दिए सब्जेक्ट वाइज, यानी कि टॉपिक वाइज। आपका कॉन्सेप्ट जो आपने पहले टॉपिक पढ़ा सब्जेक्टिव बुक से, अगर आप ऑब्जेक्टिव उस टॉपिक से रिलेटेड ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन इस बुक से सोल्व करोगे तो आपका कॉन्सेप्ट ऐसा क्लियर हो जाएगा कि कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लो, आप कभी भी क्वेश्चन पे रॉन्ग आंसर लगा के नहीं आओगे। ये सबसे जरूरी है। अब देखिए दोस्तों, बताने को तो मैं आपको बहुत बड़ी बड़ी बुक रिकमेंड कर सकता हूँ, राकेश यादव जी का कर सकता हूँ, या फिर घटना चक्र में आपको बता सकता हूँ, किरण पब्लिकेशन का बता सकता हूँ, लेकिन उससे फायदा क्या, इतनी मोटी बुक आ जाएगी और आउट ऑफ the level हो जाएगी, उस बुक का फायदा कुछ नहीं है। लेकिन अगर आप बिल्कुल बेसिक से कॉन्सेप्ट क्लियर करो फिर तो आपको किसी बुक पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि कुछ आपका बचेगा ही नहीं, फिर क्यों खामखा उन बुक को पढ़े। तो वो बुक इस एग्जाम के लेवल में आती ही नहीं। एसएससी सीजीएल लेवल का आप खामखा पढ़े जा रहे हो, आपका टाइम वेस्ट हो रहा है, तो वो तो टोटल वेस्ट ऑफ टाइम है। तो सबसे बेस्ट बुक मुझे तो मेरे हिसाब से ये दोनों लगी। दोनों बुक को साथ लेकर चलिए, पहले सब्जेक्टिव पढ़िए, एक टॉपिक कवर करा, फिर ऑब्जेक्टिव बुक उठाइए, उसी से उसी टॉपिक से रिलेटेड ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सोल्व करिए, फिर देखिए आपकी तैयारी कैसी होती है नेक्स्ट लेवल वाली, तो एकदम बेस्ट रहने वाली है। अगर बेसिक लेवल क्लियर करना है तो अरिहंत का बुक आपके लिए बेस्ट रहेगा। अब देखिए दोस्तों, ऐसी बात नहीं है कि केवल हिस्ट्री, ज्योग्राफी या फिर पॉलिटी के लिए, जनरल साइंस ल्यूसेंट में बहुत ही अच्छे तरीके से समझाई होती है। इसमें आपकी जनरल साइंस भी यानी कि कंप्लीट जनरल अवेयरनेस को कवर कर लेती है ये दोनों बुक, केवल करंट अफेयर को छोड़कर। करंट अफेयर के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा। बात कर लेते हैं सेकंड सेक्शन के बारे में, जो कि हमारा है रीजनिंग। रीजनिंग से टोटल 25 क्वेश्चंस आएंगे। सेकंड सबसे हाईएस्ट मार्किंग वाला पोर्शन है दिल्ली पुलिस के एग्जाम में। अब रीजनिंग के लिए जो मैं आपको बुक बताऊंगा वो बताऊंगा अरिहंत का। पहले मैंने बुक निकाली अरिहंत की, आर के झा की ये बुक मेरे पास है। एकदम कॉन्सेप्ट इस तरीके से आपका क्लियर कर देगी 3 महीने के अंदर कि आपको कभी भी रीजनिंग पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अरिहंत का आप कोई भी बुक परचेज कर लो, ऐसा जरूरी नहीं है कि अरिहंत आर के झा का ही बुक आपको परचेज करना पड़ेगा, नहीं, कोई भी हो, प्रेम किशन का हो अरिहंत, जय किशन का अरिहंत का हो, या फिर एक बुक आती है अरिहंत की मास्टर रीजनिंग, अगर आप उस बुक का कहीं से जुगाड़ कर पाओ तो बात ही बन जाएगी, क्योंकि उससे अलावा कुछ है ही नहीं। उससे बुक से अगर रीजनिंग की एक बार प्रिपरेशन हो जाए तो कुछ बचता ही नहीं यार रीजनिंग के अंदर। तो रीजनिंग के लिए सबसे बेस्ट बुक अरिहंत की ही मानी जाती है, क्योंकि क्वेश्चन टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत ज्यादा होते हैं और मतलब point to point concept clear कराता है अरिहंत का बुक। रीजनिंग के लिए अरिहंत बेस्ट है। ज्यादा अगर आप ले पाओ, अफोर्ड कर पाओ तो मास्टर रीजनिंग की एक बुक आती है अरिहंत की, बेस्ट रहेगी। वैसे अरिहंत कोई भी बुक चलेगी, सभी अपने आप में एकदम बेस्ट है। बात करते हैं थर्ड सेक्शन के बारे में। थर्ड सेक्शन है, अब देखिए रीजनिंग का मेरे पास जय किशन प्रेम किशन का भी है, मैंने ये दोनों को अच्छे से एनालाइज किया, ये भी मुझे बेस्ट लगी, तभी मैं आपको बोल रहा हूँ कि केवल रीजनिंग के लिए अरिहंत का बुक होना चाहिए, चाहे वो कोई भी राइटर के थ्रू हो, ठीक है। थर्ड सेक्शन है हमारा न्यूमेरिकल एबिलिटी या फिर क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, साथ ही हमारा जो मैथमेटिक्स जिसे हम बोलते हैं। 15 क्वेश्चंस आने वाली हैं।
सबसे कम तो नहीं। मैथमेटिक्स के लिए बुक रिकमेंड करूंगा डॉक्टर RS Agarwal S Chand. अब डेफिनेटली काफी सारे लोग क्या बोलेंगे कि हर एक एग्जाम के लिए मैं मोस्टली डॉक्टर RS Agarwal का बुक ही क्यों रिकमेंड करता हूं। सबसे बेस्ट बुक है। अगर आप बिगनर स्टूडेंट हो या फिर एडवांस लेवल के स्टूडेंट हो तो इस बुक से तैयारी करिए, आपका कुछ भी नहीं बचेगा। क्योंकि अगर एक टॉपिक है, मान लीजिए कि आप प्रतिशत परसेंटेज पढ़ रहे हो, तो उससे रिलेटेड लगभग 300 क्वेश्चंस मिल जाएंगे आपको। परसेंटेज के अंदर जितने भी टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा सकते हैं या फिर परसेंटेज से रिलेटेड जितने भी टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं, हर एक टाइप का क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट, हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड सॉल्यूशन बहुत ही अच्छे एक्सप्लेनेशन के साथ इस बुक के अंदर दिया हुआ है। क्वेश्चन सोल्व करिए, नहीं हो रहा तो प्रॉपर सॉल्यूशन देखिए, इतने अच्छे से सॉल्यूशन समझाते हैं कि आपको कभी भी ऑनलाइन या फिर कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है, आप खुद बुक से ही अपना कॉन्सेप्ट क्रैक कर सकते हैं। अब फिर से वही बात आती है, बताने को तो मैं आपको राकेश यादव की बुक बता दूं, लेकिन वो आउट ऑफ the level हो जाएगी। कहीं आप एसएससी सीजीएल का एग्जाम थोड़े ना देने जा रहे हो या फिर एसएससी सीपीओ का। मानता हूं कि कंपटीशन बहुत रहेगा, लेकिन वो आउट ऑफ the level हो जाएगा, वहां पर आप केवल टाइम वेस्ट करोगे। एसएससी के लिए स्पेशल बुक आती है राकेश यादव जी की, किरण पब्लिकेशन की, घटना चक्र की, और भी काफी सारी आती हैं। एक टॉपिक से रिलेटेड आपको 500 तक का क्वेश्चन मिल जाएंगे। उसका फायदा क्या है, टाइम वेस्ट होगा। आप ये करिए, बिल्कुल शुरू से कॉन्सेप्ट क्लियर करते चलिए, क्योंकि यही बुक है, जितनी भी बाकी की बड़ी बुक बनी हुई ना कि एसएससी के लिए, केवल यही बुक है। डॉक्टर RS Agarwal की तो ऐसी बुक है कि एग्जाम में एग्जैक्ट क्वेश्चन, बिल्कुल डिजिट भी चेंज नहीं होती, इस बुक से मिल जाते हैं। तो एकदम बेस्ट बुक आपके लिए ये रहने वाली है, ज्यादा झंझट में मत पड़िए। ये बुक अगर आपके पास है, इसका नया एडिशन ही परचेज करिए, क्योंकि उसमें कुछ ज्यादा चीजें अच्छे से दी हुई है। ये देखिए डॉक्टर RS Agarwal S Chand की ये बुक है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही सभी बुक अवेलेबल है। लिंक आपको हिंदी इंग्लिश के सभी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, बेफिक्र रहिए। तो मेरे हिसाब से ये बुक बेस्ट रहेगी। अब हमारा फोर्थ जो सेक्शन है दिल्ली पुलिस के एग्जाम में, वो है हमारा बेसिक कंप्यूटर नॉलेज या फिर फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर। 10 क्वेश्चंस आने वाले हैं। Questions basic to moderate level के रहेंगे, यानी कि 50% 5 क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक रहेंगे जो कि आप आंख बंद करके लगा दोगे। 5 क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो तो आपको थोड़ा उलझाने की कोशिश करेंगे, आपको सोचने पे थोड़ा मजबूर करेंगे कि ये मैंने कहीं पर पढ़ा था या फिर नहीं पढ़ा था, ऐसा आपको कुछ कंफ्यूज करेंगे। अब काफी लोग बोल रहे हैं कि यार कोई कंप्यूटर के लिए भी बुक रिकमेंड करिए। अब मैं जैसे कि आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता ही चुका हूं, आपके लिए जबरदस्त स्टडी मटेरियल लेकर आने वाला हूं, उसका वेट करिए, 7-8 दिन बाद अनाउंस कर दूंगा या फिर उससे पहले अनाउंस कर दूंगा। लेकिन अगर बात करें बुक की कि आप सेल्फ स्टडी कर सको बुक से, कंप्यूटर कहां से पढ़ो, तो आपको मैं ऑलरेडी बुक बता चुका हूं ल्यूसेंट का।
देखिए दोनों बुक है, कंप्यूटर साइंस इसके लास्ट में दी हुई है, आपको जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इनसे तैयारी कर लेते हो। यहाँ पर ये सब्जेक्टिव बुक है, कंप्यूटर के बारे में अच्छे से आपको नॉलेज मिल जाएगी, चाहे शॉर्टकट की हो या फिर कंप्यूटर का बेसिक हो, बेसिक से कहीं आगे इस बुक में आपको मिल जाएगा। कंप्यूटर का सेक्शन है इसमें, क्योंकि कंप्यूटर जनरल अवेयरनेस के अंदर ही आती है। जनरल साइंस के बाद कंप्यूटर दिया हुआ है और इसमें भी जनरल साइंस के बाद कंप्यूटर दिया हुआ है। कंप्यूटर से रिलेटेड बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिल जाएंगे जो कि प्रीवियस एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो मेरे हिसाब से तो आपको अलग से कोई भी बुक परचेज करने की जरूरत नहीं है। इन्हीं बुक में आपका जनरल नॉलेज यानी कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, साथ ही जनरल साइंस यानी कि केमिस्ट्री, फिजिक्स, बायोलॉजी, साथ ही आपका कंप्यूटर साइंस, सब कुछ दिया हुआ है। बाकी ज्यादा झंझट में मत पड़िए, सब कुछ इसी के अंदर है। बस फोकस करिए स्टडी के ऊपर, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिव बनिए, ज्यादा से ज्यादा टाइम दीजिए अपनी प्रिपरेशन को। ये मत सोचिए कि ये बुक भी परचेज कर लो, वो बुक भी परचेज कर लो। जो बुक मैंने आपको बताई अपने आप में एकदम बेस्ट है। बहुत सारी बुक्स को मैंने अच्छे से एनालाइज किया, उसी के बाद मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि वीडियो लाने में तभी 6 से 7 दिन लगे। वैकेंसी 1 अगस्त की आई हुई है, मैं बुक्स को एनालाइज कर रहा था। अब एक चीज और इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, जनरल अवेयरनेस के सेक्शन में साथ ही आपका करंट अफेयर आने वाला है। 50 क्वेश्चन जनरल अवेयरनेस से अगर आ रही हैं तो 10 से 15 क्वेश्चन करंट अफेयर के पक्के हैं या फिर उससे ज्यादा क्वेश्चन। अब करंट अफेयर के लिए मैं एक प्रॉपर वीडियो लेकर आऊंगा कि करंट अफेयर की तैयारी किस बुक से करें या फिर कहां से करंट अफेयर पढ़े। साथ ही जो स्टडी मटेरियल आपके लिए लेकर आने वाला हूं उसमें प्रॉपर करंट अफेयर की ई बुक मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, बेफिक्र रहिए। सभी बुक्स बहुत ही कॉमन, बहुत ही पॉपुलर है, किसी भी स्टेशनरी स्टोर से बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं। सभी के सभी लिंक हिंदी इंग्लिश में बुक्स के वर्जन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए, आपकी सभी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतना ही था। आपकी डिमांड आ रही थी बुक को लेकर, तो मैंने आपके सभी डाउट क्लियर कर दिए। बेफिक्र होकर आप बुक से तैयारी कर सकते हैं, आपको बहुत ही बेनिफिट ही मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में बहुत जल्द, तब तक के लिए जय हिंद।